देखिए, संसार में 84 लाख प्रकार के शरीर हैं, उसमें केवल मनुष्य शरीर ऐसा है, जिसमें हम साधना के द्वारा दुखों से छुटकारा पाकर आनन्द प्राप्त कर सकते हैं, बहुत बार आप लोगों को बताया गया है, कि देवता भी इस मानो देख को चाहते हैं, इसी लिए, साथ अरब आदमियों में साथ करोड भी ऐसे नहीं हैं, जुनके उपर भगवान की ऐसी कृपा हो, कि कोई बताने वाला सही सही ज्ञान करा दे, कि क्या करने से तुम्हारे दुख चले जाएंगे और आनन्द मिल जाएगा, और जिन लोगों को ये सवभाग्य प्राप्त हो चुका है, ये जान चुके हैं, किसी महापुरुष्टे, वे लोग भी फिर 84 लाख का हिसाब बैठा रहे हैं, क्यों? एक उत्तर है, लापरवाही, लापरवाही, हमारे पास दो चीज है, एक शरीर, एक आत्मा, जब हम जान गए, कि आत्मा का कल्यान असली कल्यान है, शरीर को तो दो रोटी मिल गई, शरीर ने कहा वाश ठीक है हो गया, लेकिन आत्मा का कल्यान एक बहुत बड़ी प्राब्लम है, किन्तु हम जड़ा अकेले में सोचे हैं, सब लोग सोचें अकेले में कि हम शरीर के लिए कितना समय देते हैं 24 गंटे में, और आत्मा के लिए कितना समय देते हैं 24 गंटे में, बस एक कृपालू का प्रस्ण है, सब लोग सोचें, रोज सोचें दो तीन मिनट, अकेले में निश्पक्च हो कर, भगवान को सामने खड़ा करके, आज 24 गंटे में हमने कितना समय पेट के लिए, शरीर के लिए खर्च किया, और कितना समय आत्मा के लिए खर्च किया, और उसमें हम आत्मा के लिए कितना बचा सकते थे, और नहीं बचाया, हमको एक घंटे मिला था चार से पांच तक खाली उस समय हमने क्या किया कहां गए क्या बोले क्या सुना किसी की बात क्या सोचा मन से और क्यों इसके बिना भी काम चल सकता था इस समय का हम उपयोग भगवान के निमित कर सकते थे अगर कल का दिन हमको न मिला तो आज तक का ही तो हिसाब किताब भगवान हमको फल देंगे तो हमको केवल एक बात पर विचार करना चाहिए कि जितना आवश्यक टाइम पेट भरने के लिए हो बस उतना टाइम हम दें उसको बाकी टाइम में मन को हरी गुरू में लगावे एक कसम खाले हम लोग प्रतिग्या कर ले हम लोग कि हम मन को मार डालेंगे अगर इसके खिलाफ कुछ करेगा तो जिद्द कर लें आप लोग हम यहां से जा रहे हैं सत्संग भवन कोई काम तो नहीं है नहीं तो श्वास श्वास से राधे राधे करते चलें क्यों नहीं करते कि अरे कमा लेना थोड़ी देर जैसे संसारी पैसा कमाते हैं कि एक एक पैसा कमा करके ही लोग अरब पति बने हैं कि एक एक छण का उपयोग कर लें अगर हम कि तो डेली हम आगे बढ़ते जाए आखिर मन तो करेगा कुछ न कुछ अगर आप उसने सही काम नहीं कराएंगे तो गलत काम करेगा मा का बाप का बीबी का बेटे का दुश्मन का चिंतन करेगा वो चुप नहीं रह सकता है आप यहां से सत्संग भवन गए तो करता रहेगा काम अपना यह जा रहा है यह जा रही है यह खड़ा है यह उससे बात कर रहा है इससे आपको क्या मतलब आप अपना लाब कमाईए चालाकी यह है कि अपनी कमाई बढ़ाओ केवन श्वास से राधे बोलने में क्या परिश्रम है वो जानेगा भी नहीं यह क्या करता जा रहा है यहां से सत्संग भवन तक और हमने कमाई कर ली चोड़ी चोड़ी दिन भर आप चलते रहते हैं तो चलते समय भी आपको चिंतन तो करना पड़ेगा आप बचने ही सकते तो अगर आप भगबच चिंतन न करेंगे तो संसार का चिंतन को करना पड़ेगा क्योंकि तमाम जन्मों का अभ्यास है उसने अच्छा लगता है मन को क्योंकि उसको अपने मुवाफिक सामान मिलता है लेकिन उसका कोई फल नहीं बलकि हानी है क्योंकि मन में संसार आ रहा है हम यहां से अस्पताल जा रहे हैं अरे हम बाथरूम भी जा रहे हैं तो हम का अरे पाथ दो मिनट का समय पांच मिनट का समय है हम राधे नाम का जब करते हुए जाएं कमाई कर लें उतने देर में खाली बैठे हैं एक और बगल में बैठा है अब उससे बोलने को मन कर रहा है क्या बोलें कब जाओगे कहा रहते हो क्या करते हो वो ऐसा है वो ऐसी है अजी क्या कर रहे हो अपना सर्बनाश जान बूज के जिसका कोई लाब नहीं हानी है क्या सिखा है तुम्हें गुरू ने अजी हम तो गुरू रू की बात नहीं सुनते अपना सर्बनाश करके छोड़ेंगे मरने के पहले ताक हमको मानो देह भी न मिले यही तो प्रतिज्या है आप लोगों की वरना क्रिपालू बोला करें एक भी आदमी आप लोगों में नहीं है जो हम कह रहे हैं उसका आप भ्यास करें एक भी आदमी नहीं है और कितने सब आप लोग घर छोड़ छोड़ के आए हैं भगवान के निमित दूसरे की बुराई का चिंतन गंदगी का चिंतन या अपने ही परिवार का चिंतन हो रहा है यह क्यों तो आप लोग फिर से सोचें गंभीरता से सोचें और यह भी सोचें कल का दिन मिले न मिले जो करना है आज कर लो अंतिम समय अगर हमारी भगवत भावना रहेगी तो मानवदे चैलेंज के साथ मिलेगा और जो बाकी है उसको हम पूरा कर लेंगे और अगर अंतिम समय गंदा चिंतन चल रहा है तो मरने के बाद उसी की और उसी में जन्म होगा यह सौ बार आपको बताया गया है कि जड़ भरसरी के परमहंस को भी हिरन बनना पड़ा अंतिम समय में हिरन का चिंतन किया आप लोग घर छोड़ के आए हैं फिर घर वालों का चिंतन क्यों करते हैं क्यों नहीं सोच लेते सब मर गए कोई नहीं है हमारा उनसे स्वार्थ है अड़ी तो स्वार्थ है तो चिंतन करने से क्या मिलेगा तुमको अगर किसी को स्वार्थ भी हो तो थोड़ी सी एक तिंकर दो कभी अले बेटा तेरी बहुत याद आती है रहे बलकतब रोज फोन हो रहा है बाते हो रही है गपे हो रही है यानि हम लोग अपने सर्बनाश के लिए प्रतिग्या किये हैं आए मन तुझको भगवान की ओर नहीं चलने देंगे करोड कृपा लुआ हो हैं क्योंकि मरने के बाद मुझे फिर से मनिष्ट नहीं बनना है कुट्टे बिल्ली गधे के योनियों में जाना है आप लोग समझते हैं है नर्णे के बाद देखा जाएगा क्या देखोगे फिर तो भोगोगे एक बिद्यारती परीक्षा के समय तीन घंटे में कुछ लिखता नहीं या गलत फलत लिखता है तो देखा क्या जाएगा उसका जब नंबर आएगा जीरो बटे सो तो मालूम हो जाएगा मैं फिर से आप लोगों से निवेदन करता हूं आज्या देता हूं प्रार्थना करता हूं कि आप लोग अभ्यास करें अगर आप लोग मेरी बात मान के दस दिन भी अभ्यास कर लेंगे तो पिर आपको आदत पढ़ जाएगी पिर आप से रहा नहीं जाएगा बिनाराधे जब किये कोई भी चीज कुछ दिन जबरदस्ती करो तो अभ्यास हो जाता है कि छोटी छोटी चीजें गंडी चीजें सिग्रेट है बीडी है चाय है हम कुछ दिन जबरदस्ती उसका सेवन कर लेते हैं तो वो खोपड़ी में आके पिंच करती है हमारा सेवन करो तो जितनी आवश्यक्ता हो कंपल सरी सर्विस कर रहे हो उसमें ब्यापार कर रहे हो उसमें कोई भी सेवा कर रहे हो गुरू की उसमें उसके बाद जो खाली समय मिला वो काम में ले लो बस उस समय हम लोग कुसंग करते हैं कुछ न करें सो जाएं तो भी ठीक है कुसंग कू कू माईक बिशेयों का चिंतन मा का बाप का बेटे का बीबी का पड़ोशी का सत्तंगी का किसी का चिंतन उसकी गंडी-गंडी बातों का चिंतन उसमें मन का अटाइच्मेंट होगा, मरोगे तो खाली समय तो और आपको सर्मनाश करा रहा है मैं एक उदाहरन दूँ, एक लड़की बाहर से आई है उसको हमने इतना बड़ा सवभाग दिया कि तम हमारे रसोई घर में काम करो लोग तरस्ते हैं महराज जी के घर में, कमरे में, रसोई में कोई सेवा मिल जाती एक दिन को और हमने कहा यहीं पर सोया करो उसका अपना कमरा है तो जितने हमारे करमचारी हैं, तीन-चार सब के कमरे हैं, लेकिन सब यहीं सोते हैं कभी महराज जी बुला लें, किसी काम के लिए, तो गेट खोल के कैसे कोई बाहर जाएगा बुलाने उसने नहीं सुनी ध्यान दो, अपने कमरे में जाके वो सो गई सो इन दस बजे रात को कमरे में ताला बंद कर एक और लड़की के पास गई वो दोनों लड़कियां अपना अपना कमरा छोड़कर रड़क पर कहां गई पता नहीं क्या मीटिन कर रही हैं दोनों प्रलाई करेंगी कि स्रिष्टी करेंगी अब आप लोग सोचिए यह सर्बनाश पर तुले हैं न लोग गुरू से भी चोरी भगवान से भी चोरी और दस बजे रात के बाद आश्रम में ही इतनी बड़ी चार सो बीस तो यह एक बड़ी बात है लेकिन लगभग ऐसी ही जाब लोग करते हैं मन से चिंतन आपने किया वो भी वही बात है शरीर से आप किये मन सहित उसका भी वही पल है तो इसलिए दूसरे के दोश का चिंतन न करो उम्मन में आएगा तुमारे अव अस्थान कर लेगा गंदा कर देगा मन को अपने दोश देखो अपने एक एक छण का उपयोग करो तो फिर देखो कहा पहुँचते हो और नहीं करके सर्बनाश करने की ठान ली हो तो हमारे सब वाक्य वापस कर दो कर देखो प्रवक प्रादे एक प्रवड़ कर देखो राहते लाहते जरतीले लाहते गा हने! कर दो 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 लादे लादे, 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 बाचे लाचे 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 झाल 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 झाल